दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल MLM Gyan hi Gyan पर एक बार फिर से। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Pollux Coin में जो अपडेट्स हैं उनके बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि दोस्तों अगर आज अपना आप POX deffi पर अपना Pollux Coin का अकाउंट लॉगिन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का एरर ओपन होकर आ जाता है। यहाँ पर लिखा आता है रॉन्ग यूज़र नेम और पासवर्ड। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपना पासवर्ड और यूज़र नेम सही डाल रहे हैं, उसके बावजूद भी आपके सामने अगर लिख कर आ रहा है तो इससे डरने वाली बात नहीं है। यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसा कि आप देख रहे हैं साइट पर ऊपर ही लिख कर आ रहा है कि if you are facing signing issue recover your password. तो यहाँ पे आपको पासवर्ड अपना रिकवर करना है और जनरेट अ न्यू पासवर्ड, नया पासवर्ड आपको यहाँ पर बना लेना है। तो कुछ यहाँ पर सिक्योरिटी पर्पस के तौर पर यहाँ पर कुछ अपडेट्स हुए हैं, इसके बारे में हम जानेंगे आगे। तो वीडियो पूरा देखते रहिए, ध्यान से देखिए, बीच से स्किप मत कीजिए। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके रख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, नीचे की ओर आप देख रहे हैं रिकवर पासवर्ड यहाँ पर लिखकर आ रहा है, तो आपको यहाँ पर रिकवर पासवर्ड पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो पेज खुलेगा, यहाँ पर आपसे यूज़र नेम मांगा गया है। तो दोस्तों अगर आपके पास एक से ज़्यादा अकाउंट हैं तो आपको ये अपने उन सारे अकाउंट के साथ ये आपको करना ही होगा। तो यहाँ पर आपको जिस अकाउंट का अपना पासवर्ड रिकवर करना है उसको यहाँ पर यूज़र नेम की जगह पे यहाँ पर टाइप करेंगे और रिकवर पासवर्ड पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही रिकवर पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, एक मेल पर आपके ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को हमेशा की तरह आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पे आ, मेल का ओटीपी देख ले रहा हूँ, यहाँ पर ऊपर की ओर आ गया है। तो seven nine three four three five ये मेरा यहाँ पर ओटीपी आ गया। मैं यहाँ पे इसको टाइप कर दे रहा हूँ, या आप कॉपी करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं दोबारा से साइन पेज खुल गया है, लेकिन यहाँ पर एक टेम्परेरी पासवर्ड आपका मेल पर पहुंच गया है। तो मैं यहाँ पर मेल आईडी खोलता हूँ अपनी और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। देख रहे हैं आप यहाँ पर एक मेल आ चुकी है। दोस्तों आपके पास यहाँ पर POX deffi से मेल नहीं आती है, सिंपल आपको प्रमोशंस करके लिख के यहाँ पर आपके पास मेल आएगी। यहाँ पर कॉइन को POX deffi ये आपके साथ लिखा हुआ आएगा। तो दोस्तों आपको यही मेल यहाँ पर खोल लेनी है और यहाँ पर आपको POX deffi रिकवर पासवर्ड का आपको मेल यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप इसको यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एक टेम्परेरी पासवर्ड आपको मिल जाएगा, जिसको आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। तो यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है और उसके बाद वापस मैं पहुँच जाऊँगा साइन इन पेज पर। यहाँ पर अपना जो यूज़र नेम है जिस जिसका मैंने यहाँ पर पासवर्ड रिकवर किया है उसको मैं यहाँ पर लिख दूंगा और साथ में जो पासवर्ड मैंने यहाँ से कॉपी किया वो भी यहाँ पर लिख दूंगा और लॉगिन पर क्लिक कर दूंगा। तो लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हमेशा की तरह फिर से एक ओटीपी मेल पे आएगा और मेल पर ओटीपी हमारे आ गया है। इसको यहाँ से मैं फिर से कॉपी कर, कर लूँगा या इसको याद कर कर वहाँ पर लिख दूंगा। तो eight four seven nine seven zero ये यहाँ पर मेरा ओटीपी आया हुआ। मैं अपना O T P eight four seven nine seven zero तो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, टाइप कर दिया मैंने यहाँ पे और ये सक्सेसफुली मेरा यहाँ पर साइन अप हो गया है, साइन इन हो गया है। अब इसको यहाँ पर जब आप करेंगे तो इस तरीके का पेज आपके सामने डैशबोर्ड आपका जो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर तीन लाइन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, और जब हम यहाँ पर अपडेट पासवर्ड मतलब पासवर्ड में चेंज करना है तो अपडेट पासवर्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने google authenticator का ये पेज ओपन होके आ जाएगा। तो दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख लें, इन फ्यूचर ये आपके काम आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया है और ये मैं आपको भी सलाह दूंगा कि आप अपने अपने अकाउंट का स्क्रीनशॉट ले लें, इस मेरे वाले का ना लें। हाँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की ओर यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेटर सीक्रेट मिल जाएगा और एक क्यूआर कोड आपके सामने मिल जाएगा। अब आपको इसका करना क्या है ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि google authenticator आपको कैसे लगाना है। तो ये आपको लगाना ही पड़ेगा ज़रूर ज़रूर। तो यहाँ पर सबसे पहले आप चाहें तो ये जो ऊपर ऑथेंटिकेटर सीक्रेट कोड दे रखा है इसको आप यहाँ से कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद आप पहुंच जाएंगे अपने google authenticator application के ऊपर। तो दोस्तों अगर आप पहली बार अकाउंट अपना बना रहे हैं, पहला अकाउंट आप कर रहे हैं, तो आप सीधे डायरेक्टली पहुंचेंगे प्ले स्टोर पर और वहां पर ऊपर लिखेंगे google authenticator, तो आपके सामने फर्स्ट एप्लीकेशन बन के आ जाएगा। इसको आप यहां से लॉगिन कर लें, अपना यहाँ पे इंस्टॉल कर लें। मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है तो मैं डायरेक्टली इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद गेट स्टार्ट पर क्लिक कर दें और ये आपका स्टार्ट हो जाएगा। चूँकि मैं यहाँ पे एक अकाउंट बना चुका हूँ अपना, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे, नहीं सॉरी देख नहीं पा रहे होंगे क्योंकि यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन हो गई होगी यहाँ पर। तो मैं आपको ये अपने दूसरे फ़ोन से रिकॉर्डिंग करके आपको लाइव यहाँ पर दिखाता हूँ कि यहाँ पर कैसा आपके सामने यहाँ पर शो होता है। तो मैं यहाँ पे दूसरे फ़ोन की रिकॉर्डिंग शो कर रहा हूँ आपके साथ। तो आप जब यहाँ पर देखेंगे तो मैंने यहाँ पे पहले से अपना अकाउंट एक लॉगिन कर रखा है, तो यहाँ पर उसका यहाँ पर ये दिखा रहा है, लेकिन आपको नया अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करना है। दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आपके सामने यहाँ पर ऐड अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे की ओर, यहाँ पर आप ऐड अकाउंट पर क्लिक कर देंगे। और जब आप एक अकाउंट कर चुके होंगे अपनी दूसरी आईडी का जब आपको यहाँ पर बनाना है google authenticator, तो आप यहाँ पर नीचे की ओर देख रहे हैं प्लस का साइन, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, स्कैन अ क्यूआर कोड या एंटर सेटअप की। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी आपको बताया था कि यहाँ पर अगर आप चाहें तो एंटर अ सेटअप की, जैसे आपने अगर आप दूसरे फ़ोन में आप देख रहे हैं, जैसा कि जो क्यूआर कोड आपके सामने आया था आपकी POLLUXCOIN का, तो अगर आप दूसरे फ़ोन में कर रहे हैं या आपके फ़ोन में आपने स्क्रीनशॉट ले रखा है, क्यूआर कोड स्कैन करना चाहते हैं तो आप स्कैन अ क्यूआर कोड लेंगे, नहीं तो आप एंटर सेटअप की ले लेंगे। तो मैं यहाँ पर एंटर सेटअप की ले लेता हूँ। एंटर सेटअप की लेने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अकाउंट नेम दे देना है। दोस्तों मैं कहूँगा कि आपसे आपके पास जब एक से ज़्यादा अकाउंट है तो आप अपने अकाउंट को ध्यान रखने के लिए आप चाहें तो अपना जो मेल आईडी आपकी है आप सेम वही नाम यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं भी अपना सेम नाम यहाँ पर दे देता हूँ। तो मैं यहाँ पे अपना सेम नाम यहाँ पे दे देता हूँ। मैंने नाम यहाँ पर दे दिया और उसके बाद जो मैंने वहाँ पर की कॉपी की थी वो यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा, आपको भी वहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो मैंने की यहाँ पे पेस्ट कर दी है। अगर आपने स्कैनर ओपन किया हो तो आपके लिए स्कैन का ऑप्शन आएगा, आपने यहाँ पे कर देना है। उसके बाद ये टाइम वेस्ट ही आपको यहाँ पे रहने देना है और ऐड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही ऐड पर हम क्लिक कर देंगे ये हमारा यहाँ पर ऐड हो गया है। अब आप देख रहे हैं हमारे यहाँ पर दो अकाउंट हो गए। जैसे ही आपको आपके पास एक से ज़्यादा अकाउंट है तो आप यहाँ पर सेम अपने अकाउंट उसी तरीके से ऐड कर सकते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरा अकाउंट ऐड हो गया है, ऊपर वाला मेरा पहले से ऐड था। अब यहाँ पे आपको सामने दिखाई पड़ रहा है एक गोल चक्कर जो घूम रहा है, टाइम खत्म हो रहा है। यहाँ पर ये टाइमिंग आपकी पंद्रह सेकंड की रहती है। हर पंद्रह सेकंड के बाद इसके खत्म होने के बाद यहाँ पर एक नया कोड जनरेट हो जाता है। तो आपको इसी टाइम के अंदर आपको ये कोड ले जाकर के वहाँ पर डालना है। देखिए आप यहाँ पे टाइम चेंज हुआ, आप ये कोड भी चेंज हो गया। तो मैं इस कोड को यहाँ पे याद करता हूँ तीन सौ चालीस आठ सौ बारह और जल्दी से अपनी पॉक्सी आईडी पर जाता हूँ। यहाँ पर वापस एक्टिवेट ऑथेंटिकेटर पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो कोड मांगा गया है वो कोड यहाँ पर डाल दूंगा। दोस्तों यहाँ पे एक बार फिर से मैं कोड देख लेता हूँ, आठ सौ चालीस, तीन सौ चालीस आठ सौ बारह। तो यहाँ पर मैं वो कोड जल्दी से यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पर सबमिट किया। google authenticator यहाँ पर सक्सेसफुली अपडेट हो गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपना google authenticator अपडेट कर लेंगे। अब आपको पासवर्ड अपडेट करना है तो यहाँ पर आप फिर से तीन लाइन पे क्लिक करेंगे और अपना यहाँ पर अकाउंट पे जा कर के अपडेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोबारा से सेम पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पर आपको क्या, मैं आपको दोबारा से अपने फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर लेके चलता हूँ और वहाँ इसको डायरेक्टली आप दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अब आपको पासवर्ड चेंज करना है तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है करंट पासवर्ड। जो आपने अभी आपका टेम्परेरी पासवर्ड आपने यहाँ पे डाला था आपको यहाँ पर वही पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड में अपना पासवर्ड बना लेना है। तो दोस्तों आप चाहे तो यहाँ पर अपना पुराना वाला पासवर्ड भी बना सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना पुराना वाला ही बनाना चाहूँगा तो बना लूँगा, नया बनाना होगा तो आपको वहाँ पर नया भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर जल्दी से मैं ये काम ये जो यहाँ पे मांगा गया है ये मैं फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ये सारा डिटेल फिल कर दिया है। उसके बाद अपडेट पासवर्ड पर क्लिक कर देता हूँ और जैसे दोस्तों अपडेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो अब आपकी मेल पे ओटीपी नहीं गया है। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑथेंटिकेटर का कोड यहाँ पर आपको डालना है, जैसा कि आप लिखा हुआ यहाँ पर देख रहे हैं। तो मैं वापस अपने ऑथेंटिकेटर एप्लीकेशन पर जाऊंगा। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने ब्लैक हो गया होगा और वहाँ से मैं कोड याद करके आता हूँ और वो यहाँ पर आपको डाल के दिखा देता हूँ।
तो यहाँ से मैं कोड लेके आ गया हूँ और मैं वो यहाँ पर टाइप कर देता हूँ और सबमिट कर देता हूँ। उसके बाद हमारा पासवर्ड सक्सेसफुल यहाँ पर अपडेट हो गया है। इस तरीके से आप दोस्तों अपना पासवर्ड यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये जानकारी अपनी टीम में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी अपना यहाँ पर पासवर्ड अपनी जो दिक्कत आ रही है उसको दूर कर सकें और अपना PolluxDeFi में अपना अकाउंट लॉगिन कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। तो मिलता हूँ कुछ और नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।